तो भाइयों, जैसे कि मैंने यहाँ पर whatsapp को ओपन किया, ओपन करने के बाद सिंपली यहाँ पर जो ये चैट्स है मैं इसके नीचे की तरफ स्क्रॉल करता हूँ। तो सिंपली यहाँ पर हमें एक ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पर एक ताला बना हुआ है एंड उसके नीचे लिखा हुआ है your personal messages are end to end encrypted. And भाइयों, मैं यहाँ पर इस स्टेटस वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर भी मुझे एक ऑप्शन देखने को मिलता है your status updates are end to end encrypted. मैं यहाँ पर इस कॉल्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर भी मुझे वही ऑप्शन देखने को मिलता है your personal calls are end to end encrypted. तो भाइयों, यदि आप यहाँ पर your personal calls are end to end encrypted या फिर यहाँ पर जो लिखा हुआ है your status updates are end to end encrypted, इसको रिमूव करना चाहो तो फिर किस तरीके से रिमूव करोगे, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट और आपको बता देते हैं। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात, यदि आप चैनल पर नए हो तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, इस वीडियो को LIKE करना। तो भाइयों, अब मैं आपको बताता हूं कि आखिरकार आप your status updates are end to end encrypted इसको रिमूव कर पाओगे या फिर नहीं। तो भाइयों, whatsapp पर तो ऐसा कोई फीचर नहीं है जिसकी मदद से आप your status updates are end to end encrypted इस ऑप्शन को रिमूव कर पाओ। क्योंकि भाइयों, इसको रिमूव क्यों करना चाहते हो भी मैं आपको बता देता हूँ कि कुछ लोगों को यहाँ पर जो ये मतलब कि लिखा हुआ है अच्छा नहीं लगता, इसीलिए यहाँ पर इसको रिमूव करना चाहते हैं। और भाइयों, इस ऑप्शन से कोई प्रॉब्लम हमें नहीं है। इस ऑप्शन का मतलब क्या है वो मैंने बता दिया हुआ है कि यहाँ पर लिखा हुआ है your status updates are end to end encrypted. इसका मतलब ये है कि यदि आप यहाँ पर अपना स्टेटस लगाते हो तो आप लगाओगे और जो भी आपके कॉन्टैक्ट में हैं, मतलब कि यहाँ पर जिनका whatsapp नंबर आपके पास है, सिर्फ वही देख पाएंगे। एंड भाई यदि बीच में कोई हैक वगैरह कर लेता है तो यहाँ पर आपके स्टेटस वगैरह कुछ भी नहीं देख पाएगा, मतलब कि एंड टू एंड इनक्रिप्टेड रहेंगे। यहाँ पर नीचे जो हमें ऑप्शन देखने को मिलता है your personal messages are end to end encrypted, इसका मतलब यह है कि आप मतलब कि यदि किसी के पास भी मैसेज करते हो तो आप और जिसके पास आपने मैसेज किया हुआ है वही सिर्फ उस मैसेज को देख पाएगा। यदि बीच में कोई बंदा हैक कर लेता है तो नहीं देख पाएगा, मतलब कि आप और आपने जिसको मैसेज किया हुआ है वही सिर्फ देख पाएगा। और भाई इसको रिमूव करने का यहाँ पर whatsapp में तो कोई ऐसा फीचर नहीं है। इसको रिमूव करने के लिए आप मतलब कि क्रोम ब्राउज़र या फिर किसी अदर ब्राउज़र से जो यहाँ पर whatsapp है इसका ओल्ड वर्जन डाउनलोड करके ट्राई कर सकते हो। तो भाइयों, बस यही बताना था। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, इस वीडियो को LIKE करना। तो यार तब तक के लिए बाय।